और वहीं दिल्ली के देवली विधानसभा क्षेत्र में आज दक्षिणी दिल्ली नगर निगम के साउथ जोन की तरफ से रेहड़ी पटरी दुकानदारों को कैंप लगाकर पीएम स्वनिधि योजना के तहत दस हजार रुपए का लोन दिया गया। इस कार्यक्रम में बीजेपी के सांसद रमेश बिधूड़ी को मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाया गया। वहीं इस कार्यक्रम में दक्षिणी दिल्ली नगर निगम की चेयरपर्सन डॉक्टर नंदिनी शर्मा के साथ डिप्टी चेयरपर्सन माया बिष्ट, निगम पार्षद अनित सिंघल, असिस्टेंट कमिश्नर मनीष मीणा भी मौजूद रहे। बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी ने बताया कि नगर निगम में बीजेपी की सरकार गरीब लोगों के हित को देखते हुए उनके लिए काम कर रही है। जो लोग बहुत गरीब हैं उनका कोरोना के धंधा चौपट कर दिया है। इसी को देखते हुए बीजेपी ने दस हजार रुपये का लोन भी दिया है और अगर ये लोन अपना लोन समय पर देते हैं, जिन लोगों ने लोन लिया है, तो इन्हें फिर से निगम और बैंक की तरफ से लोन की राशि बढ़ाकर दी जाएगी। आपको बताएं कि आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रेहड़ी पटरी दुकानदारों को दस हजार रुपये ऋण देने की शुरुआत की थी। इसके लिए लाभार्थी को सिर्फ आधार कार्ड और अपने बैंक खाते की जानकारी देनी होगी। बैंक खाता आधार नंबर से लिंक होना चाहिए और दुकानदार का नगर निगम में पंजीकरण भी होना चाहिए। वेरिफिकेशन पूरा होने के बाद दस हजार रुपये सीधे बैंक खाते में भेज दिए जाएंगे। और बढ़ते आगे, कल देश के वित्त मंत्री ने कोरोना काल का पहला आम बजट पेश किया और बजट 2021-22 को शेयर बाजार में जबरदस्त सलामी दी। इसे मोदी सरकार के दौर का सबसे बोल्ड बजट माना जा रहा है, लेकिन इस बजट में ऐसे कई ऐलान हुए हैं। वहीं दक्षिणी दिल्ली से सांसद रमेश बिधूड़ी ने कहा है कि देश का इंडेक्स कहां पहुंच गया है, देश को देखना चाहिए। देश के बाहर से भी कमेंट आए हैं और इस बजट में लगातार बीजेपी की कोशिश है कि भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाया जा सके। सांसद बिधूड़ी ने कहा कि पूरी दुनिया ने कहा है कि इतना बजट कभी नहीं हो सकता, लेकिन मोदी सरकार ने नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाया है।
वो हर राज्य अपने तय करेगा, राज्य के ऊपर डिपेंड करता है corona vaccine लगाने के लिए। अगर कोई राज्य फ्री में corona vaccine लगाएगी तो स्वागत योग्य है, ये राज्यों ने निर्णय लेने।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.